हमारे देस का दूवाग है पाइस कि इतिहास को सही पर्सप्पक्रीश में समय पर समाज के सामने रखना और कुछ स्व canopy किताबों का महत् depicted आपको कॉता है साहित्यों का महत्व आपका में होता है आधा प्रड्म के वाद दुनियां के सामने मात्मा गांधी को कि अगर किसी ने उस समय हिम्मत के साथ काम करके महात्मा गांदी की जीवन पर पूरी फिल्म बनाई होती और दुनिया के सामने रखी होती तो शाइद हम मैसेजिंग कर पाते हैं पहली बार एक विदेशनी जब गांदी फिल्म बनाई हो और उस्टार के पूरस्कार मिला तब जाके जुनिया को बता चाला गांदी इतने बड़े महान वेक्ति लेकिन कुछ लोग कहते तो बहुत कुछ फिल्म प्रिशन की बात करते हैं लेकिन आप में देखा होगा जब हमने 14 अगस को एक होरर डेते रुप में याद करने के लिए ताय किया तो कई लोगों को बड़ी मुझिमत हो गई है कैसे बूर सकता है देश कभी-कभी उस मेसेज में तो सिखने को मिलता है भारत विभाजन में अथेंटिक को फिल्म नहीं बनी है और इसलिए इन दिन आपने देखा होगा कश्मिर फाइल फिल्म की चेप्टा चल देगा है और जो लोग हमेशा प्रिडम अपक्स्परेशन की जड़ने लेकर की घुमते हैं वह पूरी जमांत बोखला जी पिछे पाच्छे जिन से और यह फिर का तच्छों के आधार पर आज के आधार पर उस इसको डिस्क्रेडिद करने के लिए बड़ा मोहिन चला है अपने देखा हुआ एक पूरी एको स्विष्ट्रिम कोई सत्य उजागर करने का साहस करे उसको जो सत्य लगा उसने प्रस्तुत करने कोशिश की लेकिन उस सत्य को न समझने की तैयारी न स्विकानने की तैयारी है नहीं दुलियां इसको देखे इसके लिए उनके मंजूरी है जिस प्रकांका शडियंदर पिछले पांच-छे दिन से चल रहा है मेरा विशह कोई फिल्म नहीं है मेरा विशह है कि जो सत्य है उसको सही स्वरूप है देश के सामने लाना देश के भलाई के लिए होता है उसके कई पहलूरत रहते है सिको एक चीजद नाराते हैं लुदों दूसरी नाराते हैं उसघ्र को लगता है कि फिल्म Oke delayed by n घृत है लेकिन उनको हरानी हो रही है कि जिस सत्य को इतने तो उसको पूरी को सुष्रिम लग देगे। और ऐसे थमाएं जो सत्य के लिए जीने वाले लोग हैं, उन्होंने सत्य के खाकिर खड़े होना उनकी जिम्मेवारी होती है। और इस जिम्मेवारी मैं आशा करूगा, सब लोग दिभाएंगे। झाले लोग दिम्मेवारी होती है।